ये दिवाली गाँव से लेकर बाजार तक सफेद सोने यानी कपास के बम्पर उत्पादन से दमक उठेंगे, ऐसी उम्मीद की जा रही है। मालवा निमाड़ समेत पूरे मध्य प्रदेश में कपास के बम्पर प्रोडक्शन का आकलन लगाया गया है। मार्केट में फाइनेंशियल उछाल आने के बाद इस बार कपास की क्वालिटी भी अच्छी है और आवक लगातार शुरू हो चुकी है और उम्मीद की जा रही है कि ये आगे बढ़ती रहेगी। पहले हफ्ते में कुछ अच्छे दाम मिलने से किसान काफी खुश नजर आ रहे हैं। अमूमन किसी भी चीज की बम्पर पैदावार से दाम गिरते हैं, लेकिन बाजार जानकारों का कहना है कि इस साल कपास के साथ ऐसी कंडीशन नहीं बनेगी। वहीं माना जा रहा है कि बम्पर पैदावार होने के बाद भी इस साल मध्य प्रदेश के किसानों को कपास के अच्छे दाम मिलेंगे, क्योंकि पड़ोसी देशों में बाढ़ बारिश की वजह से कपास की फसल को नुकसान पहुँचा है। ऐसे में वहाँ उत्पादन घट गया है और डिमांड लगातार बढ़ रही है। भारत से चीन, वियतनाम और अमेरिका तक कपास सप्लाई किया जाता है। उधर निमाड़ में अनुकूल मौसम और अच्छी बारिश से बेहतर क्वालिटी के कपास के उत्पादन का अनुमान लगाया गया है और इस साल प्रदेश में 20 लाख गांठ कपास उत्पादन होने की उम्मीद है। यह पिछले साल से डेढ़ लाख गांठ ज्यादा है। अकेले खरगोन जिले से ही चार लाख गांठ कपास उत्पादन होने का अनुमान है। वहीं Madhya Pradesh association of cotton processor एवं ट्रेडर्स के मुताबिक भारत कपास उत्पादन में चीन को पछाड़कर पहले पायदान पर पहुँच गया है। मध्य प्रदेश कपास उत्पादन में देश में पाँचवें स्थान पर है। पहले पर गुजरात, फिर महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश हैं। वहीं मध्य प्रदेश की मंडियों में नया कपास मार्केट में आने लगा है और किसानों को इकहत्तर सौ रुपये क्विंटल से लेकर दस हजार रुपये क्विंटल तक कपास के price मिल रहे हैं। इकतीस अगस्त से पाँच सितंबर यानी पाँच दिन में मध्य प्रदेश की मंडियों में एक हजार क्विंटल से ज्यादा कपास आया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार हाल ही में कपास के रेट्स करीब चार फीसद तक गिर गए हैं और ये ज्यादा नीचे नहीं जाएँगे ऐसा अनुमान है। भाव प्रति गांठ तैंतालीस हजार तक पहुँच सकता है, ऐसी उम्मीद की जा रही है। इंटरनेशनल मार्केट में बिकवाली और भारत में इस साल अच्छी फसल देखने को मिली है। एक्सपोर्ट्स के लिहाज से ये काफी अच्छे संकेत बताए जा रहे हैं। उधर माना जा रहा है कि चीन में लॉकडाउन और अमेरिका में मंदी की घबराहट से commodity मार्केट दबाव में है। अब cotton की वैश्विक सप्लाई में गिरावट आने की उम्मीद है। दुनिया भर में संभावित मंदी से आगे मांग कम हो सकती है, लेकिन अमेरिका, ब्राजील और पाकिस्तान में cotton की फसल को काफी नुकसान हुआ है। अमेरिका में सूखा है और करीब 10 लाख मीट्रिक टन उत्पादन कम रहने की आशंका है। वहीं पाकिस्तान बाढ़ से बेहाल है और वहां 5 लाख मीट्रिक टन कपास का उत्पादन घट सकता है। लंबी अवधि में इंटरनेशनल मार्केट cotton के लिए काफी पॉजिटिव रहने वाला है। खरगोन जिले की मंडियों में पिछले साल भी कपास की बम्पर आवक देखने को मिली और दाम रिकॉर्ड स्तर पर पहुँचे। वहीं खरगोन मंडी में पहली बार कपास बारह हजार रुपए क्विंटल के भाव पर बिका था। व्यापारियों ने कहा है कि रेशे की क्वालिटी अच्छी होने की वजह से कपास की कीमत बढ़ जाती है। कपास व्यापारियों का कहना है कि पिछले साल शुभ मुहूर्त में कपास तिरसठ सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल बिका था और इसके बाद लगातार रेट बढ़ते गए। वहीं इसी साल जिले में बेहतर बारिश होने से इसका असर उत्पादन और कपास की क्वालिटी पर भी पड़ेगा और जिले में इस साल दो लाख दस हजार हेक्टेयर में कपास की सोइंग की गई है और प्रति हेक्टेयर करीब चौदह क्विंटल उत्पादन का लक्ष्य तय किया गया है। ऐसे में बाजार जानकारों का मानना है कि कपास के अंदर छोटी मोटी गिरावट बन सकती है, लेकिन फिलहाल लंबी अवधि में बाजार तेजी के साथ कारोबार करते रहेंगे, ऐसी उम्मीद की जा रही है। Bureau report, market times TV.